आपका मशीन का फीचर क्लियर है। साथ साथ में यहाँ पे और इसके अलावा और भी क्या क्या फीचर होते हैं आपको देख लेते हैं वो
सेकंड क्लास में
तो देख लीजिएगा। देखिए लास्ट क्लास में ये ड्रैगलाइन के बारे में हम लोगों ने बात की थी, ठीक है। सभी लोग ध्यान से देखिए, सभी लोग क्लास से जुड़ जाइए। Class is live now, class live हो चुकी है, ठीक है। लास्ट क्लास में हम लोगों ने ड्रैगलाइन के बारे में देखा रहा। ड्रैगलाइन के बारे में हमने क्या देखा रहा कि जो सॉफ्ट रॉक है, है ना, ऐसी रॉक जो कि सॉफ्ट है, जिसे डायरेक्ट मशीन के थ्रू साइड कास्टिंग करना हो, चाहे बकेट से उठा करके आपका लोडिंग साथ में कास्टिंग दोनों एक साथ करना हो, तो इसके लिए बेस्ट मशीन है आपकी ड्रैगलाइन। लेकिन बात यह है कि ये जो ड्रैगलाइन है, ड्रैगलाइन में एक कमी है, उसका डिसएडवांटेजेस हमने बात किया था कि पहली बात तो बहुत बड़ी मशीन है, ठीक है, तो छोटे प्रोजेक्ट्स में तो काम नहीं कर सकते, और ये सिर्फ सॉफ्ट ओबी के लिए है, ये भी बात हुई थी हमारी। इसके बाद क्या था कि इसमें एक चीज जो मैं बताना भूल गया था, इसके मेन पार्ट्स देखिए, इसमें क्या था कि डिपर स्टिक नहीं था, ठीक है। इसमें ओबी रिमूवल तो बहुत आसान पड़ता है, लेकिन इसमें डिपर स्टिक नहीं था। डिपर स्टिक मतलब जैसे कि आपका जितना भी बकेट जो हाइड्रोलिक रहेगा, ठीक है, आप देखेंगे हर हाइड्रोलिक से चलने वाली जितनी भी मशीनों का अभी हम वर्णन करेंगे यहाँ इस ओपन कास्ट मशीनरी में पढ़ेंगे, तो वहां पर आपको डिपर स्टिक के बारे में जानने को मिलेगा। डिपर स्टिक मतलब जो डिप करके मटेरियल को उठा सके, ठीक है, सिर्फ कट ना कर सके। जैसे ये अपना क्या है, नॉर्मल बकेट से जैसे हम एक प्रकार से सॉफ्ट मटेरियल को उठा करके एक जगह डंप कर दे रहे हैं बस, ठीक है। तो इसमें जो ओबी रिमूवल है ड्रैगलाइन के द्वारा must be cheaper than the OB removal by shovel, ठीक है। जो हम सॉवेल वाला कॉम्बिनेशन, जैसे हम कॉम्बिनेशन क्या यूज करते हैं, सॉवेल डंपर कॉम्बिनेशन, ये हमारा जनरली माइंस में, इसके बिना कोई भी माइनिंग पूरा नहीं हो सकता है। ये बेसिक नीड है सॉवेल डंपर कॉम्बिनेशन, ये एकदम बेसिक नीड है। तो ये जो सॉवेल डंपर कॉम्बिनेशन है, ये आपका जो ओबी उठाता है, ड्रैग लाइन चीपर है, सस्ता है। इसके बाद हमने मेन पार्ट्स के बारे में बात किया था कि बकेट है, बूम है, ए फ्रेम है, मशीन हाउस है, चेजिस है। लेकिन क्या होता है कि मशीन में देखिए ड्रैग लाइन के बारे में, it does not have dipper stick. Last time हमने नोट्स में, मैंने नोट्स नहीं दिया था, अभी मैं नोट्स के के पास हूँ। इसमें क्या है, चार टाइप के रोप यूज होते हैं, drag rope, dump rope, hoist rope, boom rope. इसके बारे में हमने बात कर ली थी। एक चीज जो थी इसमें कभी कभी क्या लिखा है, ट्वेंटी फोर बाई, देखिए मशीन का स्पेसिफिकेशन में ट्वेंटी फोर बाई ऐसे नाइन्टी सिक्स, ये मशीन के साइड पे लिखा होता है, ठीक है। तो ये ट्वेंटी फोर बाई नाइन्टी सिक्स क्या है, ये ट्वेंटी फोर जो लिखा होता है ये आपका होता है बकेट कैपेसिटी, बकेट कैपेसिटी मतलब जो हमारा बकेट है वह कितना है, 24 क्यूबिक मीटर का है। क्लियर है। और ये जो 96 है वह क्या है, it is the boom length, मतलब जो हमारा ड्रैगलाइन का बूम का लेंथ है वह 96 मीटर का है। ठीक है, और इसमें मैंने बताया था कि it can turn around 360 degree, 360 degree turn हो सकती है, और मैंने इसका वीडियो भी दिखाया था। It is most suitable for side casting. ठीक है, ये आपका डायग्राम है ड्रैगलाइन का, एक बार अच्छे से देख लीजिए। ये आपका मास्ट होता है, ये ए फ्रेम, देखिए ए फ्रेम जहां भी होगा ना वो सिर्फ और सिर्फ बूम के सपोर्ट के लिए लगाया जाता है, मास्ट और ठीक है, और दूसरा ए फ्रेम और ये बूम। ठीक है, तो जहां भी आपको दिखेगा ये ए फ्रेम, चाहे वो ड्रैग लाइन में हो, चाहे वह रोप सॉवल में हो, ठीक है, चाहे, चाहे वह सरफेस माइनर में हो, हर जगह ए फ्रेम जो होता है वह बैलेंस, काउंटर बैलेंस करने के लिए लगाया जाता है। ठीक है, बूम के काउंटर बैलेंस को। ये आपका बकेट है, ये आपका, ये जो पूरा एक रोप जा रहा है इस रोप को हम बूम रोप कहते हैं। ये आपका होइस्ट रोप है। ठीक है, ये फिर ये जो रस्से में लगा है इसको हम बोल रहे थे डंप रोप। ठीक है, ये सारी चीजें आपको लास्ट क्लास में हुई थी। ये आपका फंक्शन है, देखिए यहाँ से ये डंप कर रहा है यहाँ पास, ये देखिए ये जो नीचे में ये आप दिख रहे हैं ना, ये यहाँ पास ये आपका पैड है, ये क्रॉल माउंटेड है, यही पैड है, यही ऐसे निकलता है और मशीन आगे की ओर बढ़ती है। वॉकिंग पैड जिसके हम बात किए थे, वॉकिंग पैड। ठीक है, अब इस नोट्स में नीचे में देखिए सारे केबल की बात की गई है। देखिए ये नीचे वाला जो केबल है वह ड्रैग केबल है जो बकेट से यहाँ पास तक गया है। ये वाला आपका बूम केबल, ये आपका होस्ट केबल, ये वाला जो है सर ये आपका होस्ट केबल है। ठीक है, बकेट के साथ चेन लगी रहती है, इसको होस्ट चेन कहते हैं। और ये आपका ड्रैग केबल हो गया, डंप केबल, जो कि बकेट को खोलता है, बकेट को जैसे ही खोला जाता है तो डंप हो जाता है, तो इसे डंप केबल कहते हैं। अब क्वेश्चन रिलेटेड तो हम इससे ये कर चुके रहे, ये क्वेश्चंस को हम लास्ट क्लास में क्लियर है। ठीक है, ये लास्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following equipment is most suited for side casting open cast mines? Electric shovel, front end loader, drag line, rope shovel. तो इसका जो राइट आंसर है साइड कास्टिंग के लिए बेस्ट मशीन है आपकी ड्रैग लाइन। ठीक है, ये क्वेश्चन हम कर चुके रहे।
अब नेक्स्ट चलते हैं हम, ये रिवीजन टाइप का मैं करा रहा था लास्ट क्लास में जो हम कर चुके थे। अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे बकेट व्हील एक्सकेवेटर। ये इसका डायग्राम है सामने। What is bucket wheel excavator? देखिए ये एक ऐसा मशीन है जो कंटिन्यूअस ऑपरेशन करता है, ठीक है। एक ऐसा मशीन मतलब बकेट व्हील एक्सकेवेटर के बाद आप अगर बात करेंगे तो सरफेस माइनर भी आपका कंटिन्यूअस ऑपरेशन करना है। इसमें क्या रहता है कि एक ओवरव्यू दे रहा हूं कि सबसे पहली बात तो ये क्रॉलर माउंटेड, या तो क्रॉलर माउंटेड होगा जैसे कि इस डायग्राम में दिखाया जा रहा है, या तो ये क्रॉलर माउंटेड होगा, ठीक है, या तो ये रेल माउंटेड होगा। आपको पटरियां बिछानी पड़ेगी और उस पटरी के थ्रू ये मशीन यहाँ आएगी। इसमें क्या रहता है कि ये केबिन है और इसके ये जो है बकेट लगे रहते हैं। इसके जो आपका व्हील है, ये आगे वाला जो व्हील है जो कट कर रहा है, इसमें बकेट लगे रहते हैं और बकेट्स के ऊपर में आप ये देख रहे हैं टीथ है, ठीक है, ये कटिंग ये कटिंग टीथ है, क्लियर है। और ये जो मशीन है, ये मशीन जनरली सॉफ्ट ओबी, ठीक है, या फिर लिग्नाइट कोल में काम आता है, लिग्नाइट कोल, ठीक है। ड्रैगलाइन क्या है, आप इससे पहले हम ड्रैगलाइन के बारे में पढ़ रहे थे, ड्रैगलाइन भी आपका सॉफ्ट ओबी के लिए है, ठीक है, लेकिन इसके साथ साथ वह ब्लास्टेड ब्लास्टेड सॉफ्ट ओबी में भी काम आ सकता है, ब्लास्टेड सॉफ्ट ओबी, ठीक है। लेकिन इस मशीन के वजह से ब्लास्टिंग पूरी तरीके से खत्म हो जाती है। इस मशीन को जब आप उपयोग करेंगे तो ब्लास्टिंग वहां करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इसमें क्या ये व्हील है, ये छोटे छोटे बकेट्स देखिए, एक दो तीन चार पाँच छह, ऐसे पूरे सर्कल में बकेट्स होते हैं और इस बकेट में टीट्स होते हैं जो कि कटिंग करने के काम आते हैं ओबी को, सॉफ्ट ओबी को या फिर लिग्नाइट कोल में, ठीक है। जनरली अभी तक ये जो मैक्स ये मैक्सिमम यूज होने वाला जो ये बकेट व्हील एक्सकेवेटर है, ये एनएलसी में यूज होता है, एनएलसी, ठीक है। ये आपका तेलंगाना में नवेली लिग्नाइट के नाम से आप जिसे जानते होंगे, नवेली लिग्नाइट माइंस में इसे सबसे पहले यूज किया गया है, नवेली लिग्नाइट में। क्लियर है, ठीक। अब ये क्या है, ये जो मशीन है वह इलेक्ट्रिकल ड्रिवन मशीन है, इलेक्ट्रिकल के द्वारा, इलेक्ट्रिसिटी के द्वारा चलने वाला मशीन है। इतनी हैवी मशीन है तो आप भी समझ सकते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी से ही चलती होगी।
ठीक। अब इसमें क्या होता है कि ये जो मशीन है ये बकेट क्या करता है कि मटेरियल को कट करके इसमें डालता है, और बकेट जैसे ही इसमें आता है तो ये नीचे की ओर छोड़ता है। तो ये आपका, आप थोड़ा सा और बड़ा कर लीजिए, देखिए ये आपका बकेट है, ये आपका बेल्ट कन्वेयर है, ठीक है। ये बकेट के थ्रू मटेरियल नीचे आता है, यूट्यूब में अभी मैं दिखाऊंगा, ये बकेट के थ्रू नीचे आता है, इस कन्वेयर बेल्ट में जाता है। ये आपका बूम कन्वेयर है, क्या है ये, बूम कन्वेयर, क्लियर है। बूम कन्वेयर से जो मटेरियल है ये आपका चले जाता है कहाँ पास, डिस्चार्ज कन्वेयर में। कहाँ जाता है, डिस्चार्ज कन्वेयर में। और डिस्चार्ज जो कन्वेयर है वह डायरेक्ट अटैच होता है मेन कन्वेयर में, मेन कन्वेयर में। जैसे मान लीजिए इसने कोयला कटिंग की, लिग्नाइट को कटिंग की, कटिंग करने के बाद इसने इस देखिए एक तरफ, ये एक तरफ से, ये देखिए, ये ऐसा मत सोचिएगा कि दोनों तरफ से काटता है, ये मतलब सेंटर का पोजीशन है, ये यहाँ से काटा, काटने के बाद एक तरफ इसके बेल्ट कन्वेयर लगा रहता है, और जैसे ही ऊपर जाता है तो इसका हल्का सा टिल्ट एंगल, देखिए अगर इसको सीधा सीधा पूरा सर्कल बनाया जाएगा तो क्या वो कभी भी आएगा, तो इसका ये जो पोर्शन है सर्कल है, लेकिन बकेट को हल्का बेल्ट कन्वेयर जिस तरफ लगा रहता है उस तरफ टिल्ट किया हुआ रहता है। तो जैसे ही वो टिल्ट होता है तो जैसे ये ऊपर की ओर आता है तो सारा का सारा मटेरियल आपका, ये देखिए ये आपका बंकर जैसे ये होता है ना, आ, क्या नाम है, बंकर मुंह बड़ा सा, तो इसके अंदर आता है ये, और इस इसके जस्ट नीचे बंकर होता है, जैसे आप क्रशर का बंकर देखे होंगे, ठीक है, क्रशर के बंकर के थ्रू ये बड़े वाले बंकर टाइप का इसमें लगा हुआ है, कोयला इसमें आता है, इसके थ्रू बेल्ट कन्वेयर नीचे रहता है, डायरेक्ट बेल्ट कन्वेयर में बकेट से नहीं गिरता, बकेट कन्वेयर से गिरता है किसमें, ये बड़ा सा जो बकेट बना हुआ है, इस बकेट के थ्रू होकर के जाता है किसमें, आपका बेल्ट कन्वेयर में। ये बेल्ट कन्वेयर आपका बूम कन्वेयर है, बूम कन्वेयर इसको ले जा करके डिस्चार्ज कन्वेयर को देता है, डिस्चार्ज कन्वेयर ले जाके ये आपका मेन कन्वेयर जो लगा रहता है उसमें दे देता है, और मेन कन्वेयर आपको जहां ले जाना हो फिर आप वहां पर जा करके मटेरियल को डंप कर सकते हैं। जैसे कि ये देखिए, ये इसका फंक्शन है, यहाँ पास आपको फंक्शन समझ में आएगा इसका। देखिए ये आपका बूम केबल का उपयोग किया जा रहा है, ठीक है, ये आपका काउंटर वेट के लिए इस्तेमाल किया गया है, ये आपका क्या है, काउंटर वेट, क्लियर है। ये देखिए ये यहाँ पास ट्रैक बिछाई गई है पैरेलल में, देखिए जहां मेरा पेन जा रहा है यहाँ पास क्या हुआ है, ट्रैक बिछाया गया है मशीन को यहाँ तक लाने के लिए। फिर इसे ट्रैक बिछाने के बाद क्या किया गया है, ये आपका कटिंग कटिंग हॉल है, कटिंग ड्रम है, ठीक है। यहाँ से कट करके कहाँ जा रहा है, ये यहाँ पास आ रहा है, ये आपका मास्ट है।
ठीक है, और ये आपका बेल्ट कन्वेयर से कट करते हुए बूम के बूम कन्वेयर पे जा रहा है। और जो बूम कन्वेयर है, बूम कन्वेयर डायरेक्ट आ रहा है डिस्चार्ज पर, यहाँ पर नीचे डिस्चार्ज कन्वेयर, और डिस्चार्ज कन्वेयर से डायरेक्ट अटैच है आपका ये मेन कन्वेयर, ठीक है। चाहे आप मेन कन्वेयर रख लीजिए, चाहे आप देखिए कंटिन्यूअस माइनिंग, जैसे ये क्या है, कंटिन्यूअस प्रोसेस है, ठीक है। तो कंटिन्यूअस प्रोसेस में तो बेस्ट है आपका, अगर आप चाहते हैं कि नुकसान ना हो तो जनरली अगर आप कंटिन्यूअस है वैगन, रेलवे वैगन तो नहीं रख सकते, क्योंकि वैगन को फुलफिल होने के बाद फिर उसे मशीन को रोकना पड़ेगा, इसलिए जनरली इसके साथ कन्वेयर बेल्ट का इस्तेमाल करते हैं। या फिर हम ऐसा कर सकते हैं कि जैसे सॉफ्ट ओबी है तो डंपिंग में बेल्ट कन्वेयर डंपिंग तक, तो इसको देखिए रिक्लेमेशन के लिए उपयोग नहीं किया जाता है, रिक्लेमेशन करने के लिए, क्योंकि इसका कारण यह है कि इतनी कॉस्टली मशीन है, इतनी हैवी मशीन है कि रिक्लेमेशन में इसका उपयोग नहीं करते हैं हम, कि यहाँ से मटेरियल को ला के बेल्ट कन्वेयर डायरेक्ट डंप तक पहुंचा दे और डंप में डायरेक्ट डंप हो जाए, ठीक है, मटेरियल में डायरेक्ट बेल्ट से मटेरियल डंप हो जाए, तो इस कारण से हम कन्वेयर बेल्ट का इसमें इस्तेमाल करते हैं। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। This machine is used only in lignite mines for extraction of soft OB and lignite, ठीक है, lignite mines for extraction of soft OB और लिग्नाइट। देखिए कोल आप कितने प्रकार के पढ़े हैं, सबसे पहले होता है कोल एक का पीट, फिर आपका लिग्नाइट, फिर आपका बिटुमिनस और फिर आपका एंथ्रासाइट, ये पढ़े हैं। लेकिन हमारे पास जो एनएलसी प्रोजेक्ट है जो तेलंगाना में है, Neyveli lignite corporation of India, ये है कि नहीं? तो ये जो एनएलसी है इसमें पहली बार इस मशीन का उपयोग किया गया, इसलिए जनरली इस मशीन को हम उपयोग सॉफ्ट ओबी के लिए भी कर सकते हैं और लिग्नाइट कोल को एक्सट्रैक्शन के लिए भी कर सकते हैं। लिग्नाइट कोल के अलावा हम जो बिटुमिनस टाइप का कोल है उस उसे भी इसमें उपयोग किया जा सकता है। लेकिन इसमें प्रॉब्लम ये है कि जो अच्छे क्वालिटी का जो कोल होगा वह धीरे धीरे हार्ड होते चलता है, इस कारण से हम उससे डस्ट ज़्यादा प्रोड्यूस होगा। लेकिन जो लिग्नाइट कोल है वह जनरली इतना हार्ड नहीं होता, इसलिए इसमें डस्ट बहुत ज़्यादा नहीं होता, इस कारण से हम लिग्नाइट कोल में इसको उपयोग करते हैं। Soft OB plus lignite coal. Lignite coal को हम ब्राउन कोल भी कहते हैं, कोई कलर के कारण जनरली लिग्नाइट कोल एक ब्राउन शेप का, ब्राउन कलर शेप का होता है, इस कारण से इसे किया जाता है। तो इसका फंक्शन बस आप इतना समझ लीजिए कि इसमें कटिंग ड्रम होता है, ठीक है। तो ये कटिंग क्या क्या काम करता है?
आ, सबसे पहले ये कटिंग का काम करता है, ठीक है, फिर उसके बाद ट्रांसपोर्टेशन, मतलब लोडिंग प्लस ट्रांसपोर्टेशन। तो इस मशीन का तीन काम है, कट, लोड, ट्रांसपोर्ट। देखिए ये यहाँ से जो आपका बकेट है वहां से कट कर रहा है, ठीक है, उसके बाद वह जो आपका ब-, ये बंकर बना हुआ है जिसमें बंकर में लोड कर रहा है, और वहां से आपका कन्वेयर बेल्ट के द्वारा डिस्चार्ज बेल्ट और डिस्चार्ज बेल्ट के बाद मेन कन्वेयर बेल्ट पर डाल रहा है, तो ट्रांसपोर्ट का भी काम कर रहा है। तो कट, लोड और ट्रांसपोर्ट। कट मतलब बकेट के द्वारा कटिंग की जा रही है, जैसे कि आप देखें यहाँ पर, और उसके बाद सारा का सारा जो मटेरियल है ये जब यहाँ पास आता है तो इस ये जो बंकर है हमारा, इस बंकर के थ्रू होते हुए बेल्ट कन्वेयर पे जाता है। तो कट, लोड प्लस ट्रांसपोर्ट, ये तीनों ही इस, इस मशीन के अंदर आ जाती है। दूसरा क्या है कि लिग्नाइट कोल को हम ब्राउन कोल इसलिए कहते हैं कि वह हल्का हल्का ब्राउन कलर की होती है, उसमें पूरी तरीके से जो उसमें कार्बन परसेंटेज कम होने के कारण पूरी तरीके से ब्लैक नहीं होता। It has several cutting buckets, इसके पास बहुत सारे कटिंग बकेट्स होते हैं, आप देखें छोटे छोटे। Get loaded with the material, material के साथ लोड होते हैं। When the wheel rotate, जब व्हील रोटेट होता है तो उसमें फुलफिल होता है। The filled bucket discharge the material, जो फील्ड बकेट है वह मटेरियल को डिस्चार्ज करता है into boom conveyor and then boom conveyor transfer it to main belt conveyor. ये चीजें मैंने आपको बता दी हैं, ठीक है। It is driven by electricity, ये इलेक्ट्रिसिटी के द्वारा चलता है। It is either crawler mounted और रेल माउंटेड, ठीक है, या तो ये क्रॉलर माउंटेड होगा या तो रेल माउंटेड होगा। चलिए एप्लीकेशंस क्या क्या हैं। It has high production rate, देखिए कंटिन्यूअस ऑपरेशन के चलते, देखिए कंटिन्यूअस ऑपरेशन के चलते इसका प्रोडक्शन रेट बहुत ज़्यादा हाई है। मतलब अगर मैं बात करूं ओएमएस इसका बहुत ज़्यादा हाई होगा। ओएमएस का मतलब आप समझ रहे होंगे आउटपुट पर मैन शिफ्ट, ठीक है, इसका आउटपुट पर मैन शिफ्ट बहुत ही ज़्यादा होता है। आउटपुट पर मैन शिफ्ट का क्या होता है formula? Output per man shift production divided by production divided by total man power, ठीक है। मान लीजिए कि एक शिफ्ट में आपका जो प्रोडक्शन है वह सौ टन है एक पूरे माइंस में, ठीक है, एक शिफ्ट का मान लीजिए, शिफ्ट का अगर निकलते हैं हर एक शिफ्ट का, और टोटल जो प्रोडक्शन, टोटल जो मैन पावर है आपके पास पचास है, तो आपका ओएमएस कितना होगा, सौ डिवाइडेड बाय पचास इक्वल टू टू, मतलब कि आपका ओएमएस जो है वह है दो, दो टन पर मैन, पर मैन पावर।
ठीक है, तो इसका ओएमएस बहुत हाई रहता है, हाई प्रोडक्शन रेट है। In India bucket wheel excavator is used only Neyveli lignite project, ठीक है, एनएलसी प्रोजेक्ट में ऐसा Neyveli lignite corporation of India में यूज होता है। तीसरा, it is used for continuous operation, यह कंटिन्यूअस ऑपरेशन के लिए उपयोग में लाया जाता है। इसका एडवांटेज क्या क्या है? It has good cutting, loading and transporting efficiency. मैंने आपको स्टार्टिंग बताया कि इसके पास तीन सिस्टम है, कट, लोड एंड ट्रांसपोर्ट। ठीक है, बकेट के द्वारा कट करता है, फिर वह आप या तो बोल लीजिए बंकर के थ्रू होकर के कन्वेयर बेल्ट पे आता है, फिर कन्वेयर बेल्ट पे लोड होता है, कन्वेयर बेल्ट के द्वारा वह ट्रांसपोर्ट हो जाता है। ठीक है, इसके बाद it has excellent डिगेबिलिटी। अब इसमें डिगेबिलिटी मतलब इसी इसलिए बोला कि कहीं डिगेबिलिटी मतलब डिग करने की, लगातार खोदने की, डिग मतलब अंदर की ओर डिग करना, तो इसमें डिगेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, लगातार खोदता है वो। और जैसे कि आपका ये था, क्या नाम है, ड्रैग लाइन, ड्रैग लाइन खोदने का काम नहीं कर सकता रहा, ठीक है, डिग डिग करने का काम नहीं कर सकता रहा, वह एक किनारे से पकड़ के सिर्फ और सिर्फ एक जगह से उठा करके दूसरी जगह रखने का काम कर सकता है, इसलिए उसे बोला जाता है सॉफ्ट ओबी ओनली। ठीक है, लेकिन आपका बकेट व्हील एक्सकेवेटर में ऐसा नहीं है। इसमें क्या है कि बहुत ज्यादा हार्ड सॉफ्ट ओबी का मतलब देखिए, सिर्फ जैसे क्या होता है, एक हो गया सैंड हो गया, सैंड स्टोन, तो सैंड स्टोन में जो एकदम बालुई रेती होती है ना, तो उसको एक जगह से उठा करके दूसरी जगह रखने का काम ड्रैगलाइन करता है। लेकिन इसमें थोड़ा बहुत जो सॉफ्ट में भी जो थोड़ा बहुत हार्ड है वो चल जाएगा, क्योंकि इसके पास कटिंग बूम है। लेकिन बहुत ज्यादा हार्ड नहीं चलेगा, क्योंकि इसका जो कटिंग ड्रम है वह क्या हो जाएगा, खराब हो जाएगा। ठीक है, दूसरा इसका डिसएडवांटेज से पहले एडवांटेज क्या है, creates more stable slope, smooth and level benches. इसके साथ एक फायदा है कि यह स्लोप, स्टेबल स्लोप प्रोवाइड कराता है। जैसे क्या होता है, जैसे हम ब्लास्टिंग किए, ब्लास्टिंग के बाद ब्लास्टिंग में क्या होता है कि कई बार आपका जो स्लोप है वह अच्छा, बेंचेस का जो स्लोप है वह उतना अच्छा नहीं बन पाता, लेकिन ये कटिंग मशीन है तो यह जैसा आप चाहेंगे वैसा कट करके देगा। इस कारण से इसमें जो स्लोप है वो बहुत अच्छा बनता है, स्मूथ होता है। जैसे ब्लास्टिंग में क्या होता है, कहीं पर ज्यादा अगर आपने एक्सप्लोसिव डाल दिया तो ज्यादा उखड़ गया, जहाँ पर कम एक्सप्लोसिव डालो तो वहाँ तो कैसा होता है, तो बेंचेस उबड़ खाबड़ हो जाते हैं। हम्म, जैसे ये हुआ तो फिर बेंचेस कभी ऐसे हो गए, कभी ये हो गया, कभी ये हो गया, ऐसा हो गया, ऐसे आएगा। ओवरऑल देखोगे तो ऐसे रहेगा, लेकिन इस टाइप का ऐसा आता है। ठीक है, तो ले creates more stable slope, smooth and level benches, ठीक है, बेंचेस का लेवल सही रहता है, जैसे अगर 10 मीटर है तो 10 मीटर के बेंचेस हाइट को बना के चलेगा। लोअर डिमांड ऑफ पावर, बहुत ज़्यादा पावर की डिमांड भी इसके साथ नहीं है। इसका डिसएडवांटेज क्या है? It has less mobile equipment, it is a less mobile equipment, ये ज़्यादा हिल डुल नहीं सकता, बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है। Generally bucket wheel excavator not use for reclamation work. मैंने स्टार्टिंग में बताया कि बकेट व्हील एक्सकेवेटर का उपयोग हम रिक्लेमेशन का मतलब क्या होता है, ऐसा एरिया जहां हम डिकोल्ड कर चुके हैं, ठीक है, वैसी जगह में हमें वापस से जैसे हमारा जमीन कोयला निकालने से पहले था वैसे ही हमको करके देना रहता है, वहां पास वापस से वो भी फुलफिल करके, जैसे मान लीजिए कोई यहाँ पास मान लीजिए ये कोयला था, ठीक है, इसके ऊपर ये पूरी ओबी थी, हमने ये ओबी हटाया, ये कोयला निकाल लिया, ये कोयला निकालने के बाद डिकोल्ड हो गया, ठीक है, तो वापस से इस मटेरियल को हमको इसमें रिक्लेमेशन करके देना पड़ता है, फुलफिलमेंट करके देना पड़ता है, उसे हम रिक्लेमेशन वर्क करते हैं। तो बकेट व्हील एक्सकेवेशन से हम रिक्लेमेशन का काम नहीं करते हैं, लेकिन साइड कास्टिंग एक प्रकार से आपका जो ड्रैग लाइन है उससे हम रिक्लेमेशन का वर्क कर सकते हैं। कुछ क्वेश्चंस है, क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। पहला देखिए, इसका आंसर अभी अभी क्लास में हुआ है, अभी आप लोग क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Propelling mechanism for bucket wheel excavator is, propelling मतलब कि वह कैसे मूव करता है, प्रोपेल कैसे करता है। जैसे ये ए जगह पे है तो मान लीजिए बी जगह पे जाना है तो उसके लिए वह किसका उपयोग करता है, तो उसे हम प्रोपेलिंग कहते हैं। Crawler mounted, rail mounted, tyre mounted, both A and B. कहिए भाई, जैसे ड्रैगलाइन आपका था, ड्रैगलाइन प्रोपेलिंग मैकेनिज्म क्या था? चैट सेक्शन में लिख के बताइए। जैसे आपका ड्रैगलाइन था तो ड्रैगलाइन में अगर मैं बात करूं तो ड्रैगलाइन में क्या था? चेन माउंटेड और वॉकिंग पैड, ठीक है। वैसे ही आपका बकेट व्हील एक्सकेवेटर में क्या है? बनवारी लाल जी का आंसर आ गया डी। चलिए, बाकी लोग क्लास में जो स्टूडेंट्स हैं वो ध्यान नहीं दे रहे हैं। बाकी बक, वो संजय कुमार तिवारी जी का डी। चलिए, ये जो आपका प्रोपेलिंग वाला मैकेनिज्म है, प्रोपेलिंग मैकेनिज्म मतलब किसके द्वारा वो चलता है, तो मैंने इसमें क्या बताया है, या तो ये क्रॉलर माउंटेड होगा। चेन माउंटेड और क्रॉलर माउंटेड एक ही चीज है, ठीक है। इसको आप चेन की जगह इसको, इसको भी जगह क्रॉलर, उसे क्रॉलर चेन ही कहते हैं, ठीक है। क्रॉलर या फिर रेल माउंटेड। हम्म, चलिए क्लास में और भी हैं लेकिन वो भी आंसर नहीं दे रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, bucket wheel excavator is deployed in, bucket wheel excavator is deployed in Jayant open cast Neyveli NC, NCL, Geora mine SECL, Ramagundam open cast Singareni coalfield, Neyveli lignite mines NLC. बताइए बकेट व्हील एक्सकेवेटर कहाँ पास डिप्लॉय किया गया है? इतना टाइम तो नहीं लगना चाहिए, बहुत ही आसान सवाल है। जी बिल्कुल, एनएलसी में, लवेली लिग्नाइट में आपका बक B W E bucket wheel excavator उपयोग में लाया गया है। देखिए इसे बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये आपका सेकंड क्लास माइंस मैनेजर 2015 में पूछा गया था। ये क्वेश्चन जो है आपका सेकंड क्लास मशीनरी के क्वेश्चन पेपर में पूछा गया था 2015 में कि which of these a continuous discharge type equipment, इसमें से कौन सा इक्विपमेंट है जो, जो कंटिन्यूअस डिस्चार्ज करता है, मतलब उसमें ऑपरेशन कंटिन्यूअस चलते हैं। जैसे आपका ड्रैगलाइन है, ड्रैगलाइन कंटिन्यूअस ऑपरेशन नहीं है, यहाँ से उठाया यहाँ पास रखा, ठीक है। शॉवेल भी आपका कंटिन्यूअस ऑपरेशन नहीं है। बकेट व्हील एक्सकेवेटर एक बार चालू हुआ तो लगातार जब तक वह मतलब बंद नहीं किया जाएगा तब तक वह लगातार ऑपरेशन करेगा। बनवारी लाल जी का बकेट व्हील एक्सकेवेटर बिल्कुल A, shovel, dragline, scraper, payloader, ये सारे के सारे कंटिन्यूअस ऑपरेशन वाले नहीं है। Bucket wheel excavator A is the right answer, ठीक है। Which of these a continuous discharge type equipment, इसमें से कौन सा इक्विपमेंट है जो कंटिन्यूअस ऑपरेशन करता है? तो याद रखिएगा B W E bucket wheel excavator, ये शॉर्ट फॉर्म है बी डब्ल्यू ई। चलिए इसी के साथ हम आपका नेक्स्ट देखते हैं सरफेस माइनर।
संजय कुमार तिवारी जी ने भी ए बोला है। चलिए अब इसी के बाद दूसरा हम देखते हैं surface miner, bucket wheel excavator और ड्रैग लाइन। दो बड़ी, देखिए जो पहले बड़ी बड़ी मशीनें हैं जो रिसेंट में अभी चल रही हैं ओपन कास्ट में, उन मशीनों को मैं पहले ले रहा हूँ। ये सरफेस माइनर भी आपका नई मशीनों में आता है। जनरली इस पहली बार इस मशीन को Lakhanpur open cast, Lakhanpur open cast project में एमसीएल महानदी, महानदी कोलफील्ड में उतारा गया था 1999 में, ठीक है। महानदी कोलफील्ड कोल इंडिया की ही एक सब्सिडरी है, सीआईएल की, ठीक है। आठ सब्सिडरीज में से एक सब्सिडरी महानदी कोलफील्ड है। इसी में आपका लखनपुर ओपन कास्ट आता है, जहां पर पहली बार सरफेस माइनर उतारा गया था। देखिए अभी जो आपने पढ़ा है, जैसे आपका क्या नाम है, बकेट व्हील एक्सकेवेटर, तो उसमें ना सेलेक्टिव माइनिंग नहीं कर सकते रहे, ठीक है। और अभी तक जो भी आप मशीन देख रहे होंगे तो उसमें एक चीज आप देखेंगे कि वह एक साइड से एक तरफ काट रहा, ठीक है, एक तरफ से वर्टिकल, जैसे मान लीजिए ये आपका एक किनारा पकड़ा और ये जैसे ये एक बेंचेस को ऐसे बेंचेस को काट रहा है। लेकिन जो सरफेस माइनर है वह उसका जो कटिंग ड्रम होता है वह नीचे में यहाँ पास लगे रहता है, ये ये इसका कटिंग ड्रम है और ये आपका कोयला है। अब इसमें क्या है, it's eliminate drilling and blasting. इस माइनर के द्वारा हम drilling air mounted drilling and blasting avoid कर दिए। दूसरा, इसको ट्विन क्रॉलर माउंटेड मशीन कहा जाता है। जब भी आपसे पूछा जाए चार ऑप्शन देकर कि ट्विन क्रॉलर माउंटेड मशीन कौन सी है, तो आप सरफेस माइनर को मानिएगा, क्योंकि इसमें क्या है, दो क्रॉलर एक तरफ पे लगे रहते हैं, दो क्रॉलर, एक इधर पास और एक इधर पास। जैसे ये दो मशीन है, अभी मैं डायग्राम दिखा रहा हूं आपको, ठीक। और इसमें कटिंग के लिए क्या लगा रहता है, it is used to cut the coal with the help of cutting drum. इसमें कोल कटिंग ड्रम होता है, ठीक है। ये आपको, ये आपका है सरफेस माइनर। इसमें किसी प्रकार का कोई बकेट आपको नहीं दिखेगा। इसमें क्या रहता है, ये जो आपका सिस्टम है, देखिए ट्विन क्रॉलर क्यों मैं बोल रहा था, ये देखिए ये आपका क्रॉलर एक इधर पास हो गया और एक आगे में हो गया।
ठीक है, तो ट्विन क्रॉलर माउंटेड इसीलिए इसे कहा जा रहा था। ट्विन देखिए बाकी मशीनों में क्या था, एक इस तरफ लग रहा था और एक इस तरफ लग रहा था, लेकिन इसमें क्या है, दो प्रकार के क्रॉलर यूज हो रहे हैं, एक ये आगे में छोटा साइज का और ये दो ये दो बड़े साइज के, ठीक है, तो इसीलिए ट्विन क्रॉलर। अब इसमें क्या रहता है, इसमें आपका नीचे में, ये नीचे में आप देखेंगे तो यहाँ पर कटिंग ड्रम होता है, ठीक है, तो ये पूरा का पूरा जो बॉडी है, ये अपर बॉडी, ठीक है, तो ये हाइड्रोलिक होता है, ठीक है, तो उसमें जैसे हाइड्रोलिक को प्रेस किया जाता है तो ये पूरा का पूरा जो बॉडी है वह नीचे जमीन पर सट जाता है, और ये क्रॉलर जैसे ही चलता है तो ये क्रॉलर को चलते समय ये ड्रम को कट करता है, यहाँ पर कोल कटिंग करता है, ठीक है, और जैसे ही हमारा कटिंग हो जाता है लेवल हॉरिजॉन्टल सरफेस में, तो ये क्या होता है, ड्रम ये ऊपर उठ जाता है, और जैसे ही ये ऊपर उठ जाता है, ठीक है, तो ये जो कटिंग ड्रम है वह सरफेस को, जो कोयले को टच था वह ऊपर की ओर आ जाता है, ठीक है। तो इससे भी हम सॉफ्ट ओबी, इससे हम क्या क्या कर सकते हैं, ये भी मशीन का यही काम है कि सॉफ्ट ओबी और कोल को कट करने का। और इसमें कोयला कोई लिग्नाइट कोल बस नहीं है, इसमें हम सारे प्रकार के कोयले को कट कर सकते हैं, ठीक है। संजय कुमार तिवारी जी का कुछ सवाल है। संजय कुमार तिवारी जी कहना है sir please give about the spreader. Spreader, spreader होता है कि ग्रेडर होता है? स्प्रेडर वही होता है जो ग्रेडर को कहते हैं स्प्रेडर, मेरे अकॉर्डिंग टू मी स्प्रेडर कुछ और है क्या? देखता हूँ संजय कुमार तिवारी जी, अगर स्प्रेडर जैसा कुछ है तो मैं देख लेता हूँ। ग्रेडर को ही मेरे हिसाब से स्प्रेडर मतलब स्प्रेड करना। देखिए स्प्रेडर का अगर हिंदी, हिंदी शब्द किया वो दिया जाए, स्प्रेडर मतलब फैलाना, चारों दिशाओं में फैलाने का काम, स्प्रेड करने का काम है, ठीक है। धीरे धीरे उधर भी आएंगे संजय जी, परेशान मत होइए, अभी पहले इन मशीनों को देख लीजिए, उसके बाद फिर बाकी चीजों को भी देखते हैं। ये आपका सरफेस माइनर, सरफेस माइनर मैंने क्या बोला कि आपका मेनली जो है कटिंग, कोल कटिंग ड्रम लगा रहता है, ठीक है। इसमें एक चीज जो है कैसा रहता है कि यहाँ पास कोल कटिंग ड्रम है, वह क्या करता है, कट करता है, ठीक है। कट करने के बाद वह जो मटेरियल है कटिंग ड्रम से आ जाता है आपका ये क्या नाम है, बूम कन्वेयर पे, और बूम कन्वेयर से होते हुए वह डिस्चार्ज कन्वेयर पे आता है और यहाँ से कट करता है। और इसमें सिंगल, सॉरी, इसमें सिंगल एक कन्वेयर बेल्ट लगा रहता है और ये मटेरियल यहाँ से डिस्चार्ज हो, हो, हो जाता है। तो ये डिस्चार्ज होता है तो कैसे करता है, देखिए, या तो आप लगातार इसमें क्या लगा दीजिए कि एक बड़ा सा हाई ये लगा दीजिए, क्या नाम है, हाईवा लगा दीजिए या टिप्पर लगा दीजिए, ठीक है। तो वहाँ मटेरियल फुल होता है, मटेरियल फुल हो जा करके जाके डंप करके वापस आता है। तो कंटिन्यूस साइकिल ऑपरेशन इसका सरफेस माइनर का चलता है, ठीक है। लेकिन इसे आप बीच बीच में जैसे आपका मशीन है तो उसे आप कटिंग ड्रम को रोक सकते हैं, रेस्ट करा सकते हैं। और सरफेस माइनर के अलावा आपका जो बकेट व्हील एक्सकेवेटर था वह उसमें इतना ज़्यादा तुरंत मशीन को बंद करने का ऑप्शन नहीं था। जैसे इसमें देखिए, यहाँ पर देखिए ये आपका क्रॉलर माउंटेड है, ये देखिए ये कटिंग ड्रम है, कटिंग ड्रम में ये आपका टीथ लगा हुआ है नीचे में, देखिए कटिंग यूनिट है आपका ये टीथ, और ये कट करता है, ड्रम पे डालता है और ड्रम के द्वारा हो करके वह बेल्ट से, ये आपका केबिन है, ठीक है, एसी बेस्ड केबिन होता है इसमें। ये आपका कोरबा प्रोजेक्ट में भी लगा हुआ है, बहुत सारी जगह लगा हुआ है। देखिए यहाँ पास ये आपका, यहाँ पास आपको समझ में आ रहा होगा कि ये नीचे से कट कर रहा है, ठीक है, कट करने के बाद ये हाईवा में लोड हो रहा है, ठीक है, इस हाईवे में लोड होने के ये ट्रक अपना चले जा रहा है, ठीक है। अब इसमें क्या है, इसके साथ ही एक फंक्शन और चलता है कि कई बार आप ट्रक नहीं लगाते, ठीक है, तो ट्रक नहीं लगाएंगे तो ये क्या करेगा, ऐसा हीप बना देगा, ठीक, ये ऐसा हीप बना देगा। और जब ये ऐसा हीप बना देगा जगह जगह पे, जैसे यहाँ पास एक हीप बनाया, एक हीप यहाँ बनाया, ठीक है, और एक हीप ऐसे बनाया, तो ऐसे हीप बनाते चलता है। जब ऐसे हीप बनाता है, बाद में आप पेलोडर लगाइए, पेलोडर के द्वारा डंपर या हाईवा में आप या फिर एक्स लगाइए और वहां से लोड करके आप अपनी जगह पे जहां भी आपको लेके जाना है चले जाइए। इसमें कैसे रहता है, ये आपका मान लीजिए कि सॉफ्ट ओबी है, ठीक है, या फिर मान लीजिए कोयला है, ये कोयले को यहाँ से कटिंग ड्रम के द्वारा कट करते चलेगा और यहीं से साइड में लोड करते हुए चलता है। अच्छा, एक चीज और है कि ये जो आपका सरफेस माइनर है वह सेलेक्टिव माइनिंग के लिए बहुत ही अच्छा है। अब ये सेलेक्टिव माइनिंग क्या हुआ, जैसे क्या होता है कि देखिए ये कर रहा है यहाँ पास कि देखिए इस साइड से भी लोडिंग कर सकता है और देखिए यहाँ पास भी लोड कर रहा है ये, ठीक है। यहाँ से कटिंग ड्रम से कट किया, ये बूम के बूम कन्वेयर बेल्ट लगा रहता है, कन्वेयर बेल्ट के द्वारा डायरेक्ट ये हाईवा में लोड हो रहा। इसमें एक चीज है कि ये सेलेक्टिव माइनिंग, सेलेक्टिव माइनिंग का मतलब क्या हो जाता है, सेलेक्टिव माइनिंग का मतलब होता है कि जैसे कि खाली पेज कहाँ है, देखिए ये आपका मान लीजिए कि यहाँ पास कोयल कोल है, फिर यहाँ पास आपका सैंड है, फिर आपका यहाँ पास कोल है, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि पहले अगर
To watch the complete video, download the Mining Gyan app from the Play Store. Enjoy a seamless learning experience without interruptions and subscribe to our YouTube channel.